नमस्कार, स्वागत है आपका Malviya Academy में। तो बच्चों, आप लोगों का इंतजार 2023 के ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज के लिए समाप्त हुआ। आपको पता है कि कल से हमारी ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज दोनों ही लॉन्च हो रहा है। साथ ही ऑफलाइन मोड में हम लोगों ने एक सेमिनार रखा है और उस सेमिनार से रिलेटेड आपकी बहुत सारी क्वेरीज हैं, ऑनलाइन कोर्सेज से रिलेटेड आपकी क्वेरीज हैं। तो कुछ एक मोटा मोटी बातें मैं इस वीडियो में आपसे डिस्कस कर लूंगा, बाकी डिटेल्ड वीडियो आपको कल मिलेगी। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आप आज से डिस्कस करनी है। सबसे पहले तो आप सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई, खास करके उन पुराने छात्रों को जो लगातार हमारी संस्था से पिछले चार वर्षों से जुड़े रहे और आप लोगों के प्यार, आप लोगों के सहयोग, आप लोगों के सम्मान की बदौलत जो है Malviya Academy एक नई ऊंचाई को छू रहा है। ऑनलाइन के बाद हम लोग ऑफलाइन मोड में भी अब एक नई क्रांति की शुरुआत जो है वह करने जा रहे हैं। एक कल सेमिनार का आयोजन किया गया है हमारे ऑफलाइन सेंटर जो कि रविदास गेट के पास दुर्गा कुंड वाले रास्ते में जो है वो है। आप कल पूरा लोकेशन का आपको वीडियो जो है वो मिल जाएगा कि कैसे आप सेमिनार हॉल तक पहुंचेंगे। तो उसको लेके आप लोगों की बहुत सारी क्वेरीज हैं। कुछ क्वेरीज आपकी फी को लेके भी है कि सर ऑफलाइन की क्या फ़ी होगी। तो वैसे तो डिटेल्ड वीडियो आपको बाद में मिलेगी, लेकिन कुछ एक चीज़ें जो कि आप लोग घर से कुछ बच्चे आ रहे हैं कि सर हमको कल ही एडमिशन ले लेना है, तो एक डर जो है वो बच्चों में ये सता रहा है कि हमारी सीटें जो है वो फुल हो जाएंगी तो एडमिशन हमको नहीं मिल पाएगी। इसलिए उन बच्चों के लिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है जो बाहर से आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बताऊँ कि बहुत ज़्यादा मात्रा में आप लोगों ने जो है वो रजिस्ट्रेशन कर दिया है सेमिनार को लेके। हम लोगों ने पहले सोचा कि लिमिटेड सेमिनार करेंगे, एक सेमिनार करके सेमिनार को बंद करेंगे, लेकिन आप लोगों के प्यार ने हम लोगों को बाध्य कर दिया कि हम अलग-अलग सेमिनार जो है अलग-अलग तरीके से अलग-अलग शिफ्ट में सेमिनार का आयोजित करें। तो कल हम लोग 12 बजे के बाद से जो है लगातार 6 बजे तक 7 बजे तक जो है वो सेमिनार करेंगे। वैसे प्राइमरी सेमिनार जो है वो E-Token के बेसिस पे होगा। मैं आपको बता दूं कि हमारी पहली सेमिनार बीए के लिए 12 बजे से शुरू हो जाएगी, बीकॉम और बीएलएलबी के लिए 2 बजे से शुरू हो जाएगी और बीएससी के लिए 4 बजे से शुरू होगी। लेकिन एक वादा आप लोगों से जरूर है कि आप लोग अगर आते हैं, E-Token आपको अगर नहीं भी गया होगा, वैसे आप अपना मेल चेक करेंगे E-Token आपको गया होगा, लेकिन जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा है उनको आना है। अगर E-Token भी आप लोगों को नहीं भी गया है और आप आते हैं तो आपको निराश नहीं करेंगे। इस टाइम में हम जरूर E-Token के बेसिस पे ही जो है एंट्री देंगे, लेकिन इसके बाद हम आपसे बात करेंगे, आपको हॉल में बैठा के फिर से आपसे आपका अलग से एक सेमिनार जो है जरूर आयोजित करेंगे और बिना आपकी काउंसलिंग किए आपको हम वापस नहीं जाने देंगे। इसका हम आपसे वादा जरूर करते हैं। हमारी पूरी टीम जो है चाहे सात बज जाए आठ बज जाए, हम आपके साथ जो है वह जुड़े रहेंगे और इस सेमिनार से आपको बहुत लाभ मिलने वाला है। CUET के पूरे बेसिक्स को जो है हम लोग कल क्लियर करेंगे और पहला मौका है कि आप लोग ऑफलाइन माध्यम से हम लोगों से मिलने वाले हैं। एक आग्रह मैं यहाँ पुराने छात्रों से करूंगा, पुराने छात्रों ने भारी मात्रा में वो लोग भी जो है वो फॉर्म भर दिए और कई लोगों ने मैसेज लगातार इंस्टा पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे हर जगह उन्होंने मैसेज भेजा।
कि सर अब कल आप लोगों से मिलने का मौका आ गया, और उन्होंने ये सोच के भरा है कि अब हम लोग भी सीट, देखो भाई मैं स्पष्ट कर दूं कि आप लोगों से निवेदन है, क्योंकि देखिए सेमिनार ओपन है तो हम आपको एंट्री तो बैन कर, कर नहीं सकते हैं, तो आप आएंगे तो बिल्कुल उस टाइम में हम आपको बैठाएंगे, लेकिन हाथ जोड़ के आपसे निवेदन है कि छोटे भाई बहनों को इस सेमिनार में बैठने दीजिए आप। और जिनका एडमिशन किसी विश्वविद्यालय में हो रहा है, आप कल 10 बजे के बाद आ जाइए। 10 से 12 का जो टाइमिंग है वो हम लोग सेमिनार के पहले का टाइमिंग रखे हैं, इसमें आप लोगों से मिलेंगे। तो आप लोग इस टाइम को जरूर थोड़ा सा छोड़ दीजिए, क्योंकि आपके छोटे भाई बहन जो है उनकी काउंसलिंग हो जाए CUET को लेके, बट ढेर सारे उनके प्रश्न हैं। बाकी जो बच्चे हमारे पुराने छात्र हैं उन सबको भी एकदम इनविटेशन है, आप आइए कल, आपका सेंटर ओपन हो रहा है, आपका ये प्लेस है, तो आपका हार्दिक दिल से तहे दिल से जो है आपका स्वागत है और आप आके कल सहयोग करिए इस सेमिनार में। तो जो पुराने बच्चे आना चाहते हैं उनका भी स्वागत है। अच्छा, एक चीज़ और, यहाँ पे कई प्रश्न जो है आपको सेमिनार को लेकर आ रहा है कि सर क्या सेमिनार ऑनलाइन मोड में भी चल जाएगा। देखो बाबू, अगर ये पॉसिबल होता तो हम जरूर करते, लेकिन हमने ये कोशिश की है कि जो बच्चे नहीं आ पा रहे हैं उनके लिए कुछ कुछ क्लिप्स जो हैं वो हम लोग रिकॉर्ड कर दें, लेकिन ये अभी हम वादा नहीं कर सकते क्योंकि हमारी टीम जो उस पर काम कर रही है, क्योंकि अलग अलग एंगल से जो उसको रिकॉर्डिंग होनी है और स्पेस के हिसाब से, क्योंकि स्पेस अगर मान लीजिए अगर हम रिकॉर्डिंग का प्लेस लेते हैं सेमिनार हॉल में तो कई बच्चों को वो ब्लॉक करता है वो सीट, क्योंकि उस लोकेशन पर फिर किसी को नहीं रहना होता है। तो कुछ चीज़ों को देख के हम कोशिश करेंगे कि आप तक भी कुछ चीज़ें जो है वो पहुँचा पाएँ, लेकिन ऑफलाइन सेमिनार में जितनी चीज़ें आपको मिलेंगी वो ऑनलाइन मोड में पूरा एज रिकॉर्डेड नहीं जाएगा। हाँ, ऑनलाइन मोड में कल के बाद से लगातार वीडियोज फिर से उसी तरह से Malviya Academy पे शुरू हो जाएगा, लेकिन जिनको ऑफलाइन आना है कल आप जरूर आइए। अच्छा, एक चीज़ और मैं फी स्ट्रक्चर को लेके बोल दूं। फी स्ट्रक्चर को लेके कई बच्चों के मन में सवाल है लगातार कि सर अपना फी स्ट्रक्चर क्या होगा। ऑनलाइन मोड के कोर्स की बात करेंगे तो ऑनलाइन में जो हमारी पुरानी फी स्ट्रक्चर थी 3500 की, उसमें हम कोई चेंज नहीं करने जा रहे हैं, उसमें कोई फी हाइक जो है वो नहीं होगी। और अप टू 18 अक्टूबर तक आप लेंगे, डिटेल वीडियो भी मिलेगी, लेकिन अप टू 18 अक्टूबर तक आप लेते हैं तो 10% का जो है वो डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। मैं एकदम यहाँ स्पष्ट कर दूं कि हम लोग कभी भी डिस्काउंट ऑफर अलग अलग दिनों में नहीं चलाते हैं कि आज ये पूजा आ गया, आज ये आ गया, आज फलाने सर का बर्थडे आ गया। हम लोग इस तरह से कोई जो ऑनलाइन में एक ट्रेंड है डिस्काउंट वाला वो हम लोग नहीं चलाते हैं। हर बार Malviya Academy, आप जाकर हमारे पुराने वीडियोस को देखिएगा, हर बार Malviya Academy बस एक लिमिटेड जो पहला बैच होता है उस पर डिस्काउंट देता है, उसके बाद डिस्काउंट वाली कोई प्रक्रिया हमारे पास नहीं। वैसे भी बहुत हम लोग नॉमिनल फी पे वर्क करते हैं, तो हमारे लिए ये सब चीज़ें पॉसिबल नहीं है कि मल्टी एमएनसीज की तरह जो है हम लोग बाहर बाहर से कोई पैसा नहीं आ रहा हमारे पास, तो हमारे पास लिमिटेड जो आपका है वही हमारा है और उसी से हमको काम करना है। तो ये आप अगर 18 अक्टूबर तक लेंगे तो इंक्लूडिंग टैक्सेस 18% इसमें हमको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जीएसटी देनी पड़ जाती है, तो इंक्लूडिंग टैक्सेस आपको 18 अक्टूबर तक 3150 में आपका कोर्स मिल जाएगा। ऐप पे भी हमने जो है ढेर सारे इस बार चेंजेस किया, उसको लेके भी आपको वीडियोस मिलेंगी और हर फीचर को हमने ऐड करने का पूरा प्रयास किया है। ऑफलाइन भी इस बार से आप वीडियोस को कर पाएंगे।
लेकिन इसके बारे में और विस्तृत तौर पे आपको बताएंगे। तो ये हमारा ऑनलाइन का फी स्ट्रक्चर होगा, चाहे कोई कोर्स आप चूज करते हैं हमारी फी इतनी होगी। अब कई बच्चों का है सर हम ऑफलाइन कल आ रहे हैं, कल एडमिशन लेना है तो पहले बता दीजिए। वैसे हम लोगों ने सोचा था कि कल ही इन सारी बातों को बताएंगे, लेकिन आपके इतने मैसेज और क्वेरीज हैं कि हमको बाध्य होकर ये बात बतानी पड़ रही है। ये एक न-, बीस अक्टूबर से ये क्लास आपकी शुरू हो जाएगी। ये वाली क्लास जो है ऑनलाइन वाली आपकी बीस अक्टूबर से शुरू होगी। ऑफलाइन की हम बात करें तो ऑफलाइन में हमारी फी स्ट्रक्चर जो है ऑनलाइन से जब आप देखेंगे, एक बार कंपेयर करिएगा, ऑनलाइन से जब ऑफलाइन में कोई भी इंस्टीट्यूट, कोई भी इंस्टीट्यूट में बोल रहा हूं, कोई भी इंस्टीट्यूट जो ऑनलाइन से ऑफलाइन आया है, उन लोगों के आप ऑनलाइन और ऑफलाइन के फी डिफरेंसेस को देखेंगे तो आपको कम से कम जो है वह टेन एक्स जो है, दस गुना जो है वह फी स्ट्रक्चर में डिफरेंस दिखेगा, दस गुना से भी ज्यादा दिखेगा। मैं ये दस गुना मिनिमम मान के बोल रहा हूं, दस गुना से भी ज्यादा फी स्ट्रक्चर मिलेगा, क्योंकि ऑफलाइन के अलग एक्सपेंसेस हैं। ऑफलाइन जिस जगह पे हम लोगों ने लंका में खोला वहां खड़ा रहने के भी आपसे पैसे मांग लेते हैं, खड़ा होकर खाते हो गोलगप्पा तो उसके भी भारी मात्रा में अमाउंट आपको देने होते हैं। तो हम लोग तो आपको एसी हॉल में बैठा के पूरा क्लास जो है वो आपका स्पेशल क्लास है, एसी हॉल में बैठा के आपको पूरा पढ़ाने वाले हैं। चौदह हजार रुपये हमने जो है फी स्ट्रक्चर रखा है, मात्र फोर टाइम्स हमने रखा है ऑनलाइन के, मात्र फोर टाइम्स में आपको बता दूं ये बहुत बड़ी बात है, और ये हम लोग किस तरह से कर रहे हैं ये हमको ही पता है। चौदह हजार आप जाएंगे बीएससी वगैरह के कोर्सेस में अगर बनारस में तो पच्चीस हजार से पैंतीस हजार तक भी फी स्ट्रक्चर है, कहीं कहीं कम भी होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन जो हमारी क्वालिटी होगी उस क्वालिटी के साथ हम कहीं कंप्रोमाइज नहीं करने वाले हैं। फोर्टीन थाउजेंड आपकी फी रहेगी, चाहे किसी कोर्स में आप आए, बीए में आए, बीएससी में आए, बीकॉम में आए, बीएलएलबी में आए, सारे कोर्सेज की हमारी फी एक जैसी होगी और आपको डिटेल्ड वीडियो में सारी बातें समझाई जाएंगी। दूसरी चीज कि जो फर्स्ट 250 स्टूडेंट्स होंगे, जो पहले 250, जैसे वहां हमने आपको दे दिया सात दिन तक, यहां नहीं दे सकते हैं क्योंकि यहां सीटें बहुत लिमिटेड होती हैं। तो ये जो हमारे पहले 250 स्टूडेंट होंगे उनको हम लोग 10% का डिस्काउंट दे देंगे और उनकी फी हो जाएगी 12,600। यहां 250 रुपये आपसे और चार्ज किए जाएंगे आप कभी भी एडमिशन लेंगे तो, और उसमें हम आपको पूरा ऑनलाइन का जो हमारी फी 3500 है उसका पूरा <coughs> एक्सेस जो है वो आपको 250 में मिल जाएगा। अब ये कंपलसरी है, ये इसलिए आपको देना जरूरी है क्योंकि अगर हम आपको अलग से कहें ऑनलाइन लोड, क्योंकि एग्जाम आपका ऑनलाइन मोड में है, टेस्ट आपका ऑनलाइन होगा, तो कई चीजें आपको बार बार प्रैक्टिस करनी होगी, चाहे टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस हो, चाहे आपको कुछ पीडीएफ्स ऐसे इंपॉर्टेंट जो कि आपको चाहिए होंगे, तो वो ऑनलाइन मोड में आपको फिर से एक्सेस हम लेने का ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो हमने पूरा सोच विचार करके हमने अपनी इंड से उसको पूरी ऑफलाइन के बच्चों के लिए फ्री रखा है, लेकिन जो टेक कंपनी हमारे सॉफ्टवेयर को देखती है वो सब कुछ नहीं कर सकती है। तो बड़ा रिक्वेस्ट करने पे वहां से भी हमने इसको 250 में मैनेज कर दिया। तो ऑफलाइन के बच्चे अगर 250 रुपये कंपलसरी अगर तो है नहीं इसमें, तो उसमें आपको ऑनलाइन का भी पूरा एक्सेस होगा, यानी मल्टीपल सेट्स ऑफ टीचर आपको मिल जाएंगे।
ऑफलाइन में अलग सेट, और हमने इस बार बड़े मात्रा में टीचर्स की हायरिंग किया, तो अलग अलग फैकल्टीज आपको, कई फैकल्टीज एक ही सब्जेक्ट इंग्लिश के हैं तो दो तीन चार फैकल्टीज आपको दिखेंगी, हिंदी के हैं तो कई फैकल्टीज दिखेंगी, तो अलग अलग फैकल्टीज, लेकिन पूरा मैनेजमेंट इतना स्ट्रांग किया गया है कि CUET में कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ऑफलाइन में, CUET में या ऑनलाइन में Malviya Academy की तरह कोई इंस्टीट्यूट आपको नहीं मिलने वाला है। कंप्लीट प्रीमियम बिहेवियर के आधार पे जो है हम लोग अपने कोर्सेस में पूरा नए तरीके से, नए सिरे से पूरा बदलाव के साथ आपके बीच जुड़ रहे हैं। तो जितने बच्चे कल एडमिशन लेना चाहते हैं वो कल भी ले सकते हैं। सेमिनार अटेंड करना बिल्कुल फ्री है, सेमिनार में कोई भी आ सकता है, यहाँ कोई भी आपकी फी जो है वो नहीं है। आप आइए सेमिनार में, जुड़िए सेमिनार से, आपको जरूर मुझे उम्मीद है लाभ होगा। एक क्वेरी यहाँ पे है कि सर क्या पेरेंट्स भी आ सकते हैं? पेरेंट्स आएंगे, पेरेंट्स को सेमिनार हॉल में हम लोग लेके नहीं चलेंगे, उनके बैठने के लिए जो है हम लोग प्रॉपर व्यवस्था रखे हुए हैं, तो पेरेंट्स आपके साथ आ सकते हैं, बिल्कुल उनका स्वागत है। आपके पेरेंट्स जो हैं वो इस सेमिनार हॉल के बाहर उनके लिए एक हॉल है, उस हॉल में वो बैठेंगे और आप अपने पेरेंट्स के साथ भी इस सेमिनार में आ सकते हैं। तो कल है 11 अक्टूबर और कल 12 बजे से सेमिनार हो जाएगा शुरू। तो आप सभी लोगों का स्वागत है। अपने कोर्स की टाइमिंग के हिसाब से 12 बजे से बीए से, बीकॉम की 2 बजे से, बीएससी की 4 बजे से, तो 15 मिनट पहले मिनिमम आप सेमिनार हॉल में जरूर एंट्री जो है वो आके ले लें। बाकी सारी व्यवस्थाएं जो है वो कल आपको दिखेगी एज it is, वहां पे आएंगे तो, और कैसे हॉल तक पहुंचेंगे बनारस में, इसकी वीडियो भी आपको शाम तक जो है वो मिल जाएगी। तो तैयारी शुरू करिए, मिलते हैं फिर से नए वीडियो में। तब तक मस्त रहो, स्वस्थ रहो, और आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार, और आपने इतना प्यार और समर्थन दिया, इतना सम्मान किया, इसके लिए आपको ढेर सारा धन्यवाद भी, बहुत बहुत धन्यवाद।